हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल इस्टडी विद मूलेंद पर तो फ्रेंड्स आज में जिके के कुछ important question लेकर किया हैं जो आपके आने वाली सभी परिक्षाओं में काफी मदद करने वाले हैं तो फ्रेंड्स अगर आपने हमारे वेश्ट की वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो आपके सामने फस्ट कॉस्टन है फस्ट कुस्टन आपके सामने है कि अर्धसास्त्र में नौवेल पुरुषकार पाने वाले पृतम भारत्ये कौन थे तो फ्रेंड्स इस कॉस्टन का जो सही आंस्वर हो जाएगा अप्शन B सही होगा अमर्तिय शेहन अर्धशत्र में नौवेल पुरुषकार पाने वाले पृतम भारत्ये थे और 3 नौबर 1933 को इनका जनम हुआ था और इनोंने बंगाल में पस्चिम बंगाल में इनका जनम हुआ था और इनोंने नौवेल में अर्धसास्तर उनिस सो नैंटी नैंटी एट को प्राप्त किया था इतना आपको ध्यान रखना है और इन्हें भारत रतन भी मिला था वो को मिला था नैंटी नैंटी नईन में तो friends इतना आपको द्यान लखना है अर्जश्टास्त में novel पुरुसकार पाने वाले पृत्म बारती हैं आमत्स हैं और 1998 में इनने ये पृत्रुसकार मिला और 1999 में इने बारत रतन से सम्वानित किया गया है तो friends इतना आपको द्यान लखना है चलते हैं next question की तरब तो friends इस question को जो सही answer हो जाएगा option A सही है यानि कि डाक्टर मनमोहन सीं भारत की पृत्तम सिख प्रदान मंत्री थे इतना आपको ध्यान रखना है और friends इनकी बात कर दें तो ये एक अर्दिसास्त्री थे जिनका कारियकाल 22 मई 22 मई से लेके 2004 से 26 मई 2014 तक रहा था उसके वाद PM नरेंदर बोदी जी आगे थे तो इतना आपको ध्यान रखना है ये भारत के पृत्तम सिख प्रदान मंत्री थे चलते हैं next question की तरफ next question आपके सामने third question novel में पृष्कार प्राप्त पृत्तम भारतिय मेला कौन है आपको बताना है novel पृष्कार प्राप्त करने वाली जो पृत्तम भारतिय मेला वो कौन है तो friends इस question का जो सही answer है option B सही हो जाएगा Mother Teresa novel पृष्कार प्राप्त करने वाली पृत्तम भारतिय मेला थी और बात करते हैं इनका जनम किस परिवार में हुआ था इनका जनम अलवे नी याई परिवार में इनका जनम हुआ और जनम कब हुआ था 26 अगस्त 1910 1910 26 अगस्त 1910 में इसका जनम हुआ था और novel इन्हे novel पृष्कार मिला था वो सांती के लिए मिला था तो friends इतना आपको ध्यान रखना है novel पृष्कार कम मिला था 1971 को इन्हें novel पृष्कार सांती के लिए दिया गया और इन्हें भारत रतन पृष्कार भी मिला था वो मिला था 90-80 को तो friends इतना आपको ध्यान रखना है और ये दिल के दोरे के कारण इनकी मिर्तु हुई थी तो इतना आपको ध्यान रखना है चलते हैं next question की तरफ, next question आपके सामने भारत रतन प्राप्ट करने वाली प्रतम महिला आपको बताना है चार option आपके सामने है तो friends इस question का जो सही answer है वो जाएगा आपका option B स्रीमती इंद्रा गांदी भारत रतन प्राप्त करने वाली पृत्म महिला थी और ये इनका जो उपनाम था वो क्या था? उपनाम इनका उपनाम था नहरू और इनको जो गांदी की जो अपादी मिली थी वो फ्रोज गांदी की विवा के समय मिली थी इतना आपको जान रखना है और इनका जो पूरा नाम है वो इंद्रा गांदी प्रिये दर्शनी थी इंद्रा प्रिये दर्शनी गांदी सोरी इंद्रा प्रियेदर्शनी गांदी इनका पूरा नाम है और इन्होंने जो ये भारत की प्रधान मंत्री रहें तीन वार प्रधान मंत्री रहें 1966 से एक वार 1977 तक दो वार और उसके बाद 1980 से 1984 में ये भारत की प्रतीन वार प्रधान मंत्री रहें जिसके 1984 में अपने पुर्धान पद पर मार दी गई थी, इतना आपको ध्यान रखना है, चलते हैं नेस्ट कोश्चन की तरफ, नेस्ट कोश्चन आपके सामने, पृत्तम महिला चिकिस्सक कौन थी, आपको बताना है, पृत्तम महिला चिकिस्सक कौन थी, तो friends, इस कोश्चन क जो सही आंस्वर हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका, option C सही है, पृत्तम महिला चिकिस्सक कौन थी तो वो, कादंबिनी गाउंगुली, कादंबिनी गाउंगुली, पृत्तम महिला चिकिस्सक थी, और इनका जनम 18 जुलाई 1861 में बहागलपुर, बिहार के बहागलपुर म इनके जाना जाता है, बारत की जो पृत्तम महिला इसनातक के नाम से भी इने जाना जाता है, तो फ्रेंट्स चलते हैं, next question की तरफ, next question आपके सामने, भार राष्ट्य ध्वज तरंगे में तीन छेदी पट्टियां की जनुपात में रहते हैं, आपको बताना है, हमार जो र चलते है new question तरफ next question आपके सांदे राष्टिय द्वज तृरंगे का सफेद पट्टी किस बात का संकेत देता है आपको बताना राहिट यतीन है सफेद पर यह वो किस बात के लिए संकेत देता है तो friends 4 oder today के सामने हैं, तो इस question का जो सही answer हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका, option C सही है, सांत्य और सत्य है, सपेद जो पट्टी है भारत में के द्धज में, वो सांत्य और सत्य का प्रतीक है, तो friends इतना आपको ध्यान रखना है, और बात करें के सरिया के, तो के सरिया जो पट्टी ह हैं, वो ताकत और साहस के लिए है, तो friends, चलते हैं next question की तरफ, next question आपके सामने, भारत में पवन और जाका जो विकास हुआ ता, प्रारम कब हुआ था, भारत में पवन ऊरजा का विकास कब से प्रारम हुआ था, आपको बताना है, चार option आपके सामने, तो friends इस question का जो सही answer पर हो जाएगा ओप्सन अबी सही यानि कि 1990 में 1990 में भारत में पवन उर्जा का विकास प्रादम हुआ था और बात करते हैं तो यह कहां पर हुआ था प्रादम यह तमिल लाडू में हुआ था तो फ्रेंड्स इसकी जो भारत के कुल उर्जा धक्षता का जो 6% जो भाग है वो पवन उर्जा से प्राप होता है चलते हैं नेस्ट कोस्टन की तरफ नेस्ट कोस्टन आपके सामने है भारतिय सिनेमा के जनक कौन थे चार ओप्सन आपके सामने है जल्दी सबना कमेंट वोक्स में आंसपर दें भारतिय सिनेमा के जो जनक थे वो कौन थे तो इस कोस्टन का जो सही आंसपर है, option B सही है यानकि दादा साहब फाल के भारती सिनेमा के जनक जाने जाते हैं क्योंकि इन्होंने सिनेमा में आजीवन योगदान के पृतीख सारा जीवन भारती सिनेमा में अर्पित कर दिया था तो friends, ये भारती सिनेमा के जनक जाने जाते हैं और भारत सरकार ने इनकी जनम सताबदी पर 1939 से भारत सरकार दादा साहिब फाल के पुरुसकार देने की गोशना की थी तो इतना आपको पता होना चाहिए सिनेमा के छेतर में दिये जाने वाला जो पुरुसकार है दादा साहिब फाल के पुरुसकार है चलते हैं next question की तरफ, next question आपके सामने, भारत में डांक ववस्ता शुरू करने वाला British Governor General कौन था, आपको बताना है, भारत में जो डांक ववस्ता शुरू की थी, वो कौन से British Governor General ने की थी, तो चार option आपके सामने, तो friends इस question का जो सही answer हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका option, यह सही है, लार्ड अलोजी भारत में डांक ववस्ता शुरू करने वाला British Governor General था, यह British राज्येगा Governor General था, जो 1848 से 1865 के बीज, के मध्य, इसने Governor General का पद समाला था, और डांक प्रता जो सुरू की थी, लार्ड अलोजी ने की थी, और इसने सिक्षाएं, प्रारंबी जो सिक्षा भी इन्हों प्रारंब की थी, और बात करते हैं, रुल की में जो, अभियांताही की जो महविद्याल है, इसकी स्थापना भी लारड अलोजी ने की थी, तो इतना आपको ध्यान अतना है, इसने, रेल तार की सुरूवात भी इन्होंने की थी, तो Friends चलते हैं next question की तरफ, next question आपके सामने, भारत में सिक्षा है एक, आपको बताना है, भारत में सिक्षा एक क्या है, नागरिक अधिकार है, राज्य दैत अधिकार है, राजनितिक अधिकार है, मूल भूत अधिकार है, चार option सामने है, तो इस question का जो सही answer है, option D हो जाएगा, मू अधिकार है इतना आपको ध्यान लखना है चलते हैं नेस्ट की तरफ नेस्ट को सना आपके सामने भारत के तीसरे राष्ट्यपती कौन थे जिनका अपने कारियकाल में ही निदन हुआ था आपको बताना है भारत के तीसरे राष्ट्यपती कौन थे जिनका अपने कारियकाल के दौरान निधन हुआ था तो फ्रेंट्स इस question का जो सही answer हो जाएगा option B सही है डाक्टर जाकिर हुसेन भारत के तीसरे रास्ट्रेपती थी जिनका अपने कारियकाल के दौरान निधन हुआ था तो फ्रेंट्स इनका जो कारियकाल था वो 13 मई 1967 से 1909 के लिए हुआ था तो friends, इनका जनम जो हुआ था, वो दानठे पठान परिवार में हुआ था कहों से परिवार में? दानठे पठान परिवार में और इन्होंने 1962 में उपराष्टे पदी का पद भी समाला था और ये बिहार के राज्यपाल के रूप में भी सेवा कर चुके हैं तो इतना आपको द्यान रखना होना चाहिए, कि इन्होंने बिहार के राज्यपाल के रूप में सेवाए की हैं और 1962 में उपराष्टे पदी का पद समाला था और ये भारत के तीसरे राष्टे पदी बने है तो इन्हें 1963 में भारत रत्म से सम्मानित भी किया गया था, इतना आपको द्यान लख लेना है चलते हैं next question की तरफ, next question आपके सामने भारत का राष्टे द्वज, नियम कब से लागू कर दिया गया, आपको बताना है भारत का जो राष्टे द्वज, नियम कब से लागू कर दिया गया, चार option आपके सामने है तो friends, इस question का जो सही answer हो जाएगा, option C सही है 2002 से भारत का राष्टे द्वज, नियम लागू किया गया था, इतना आपको द्यान लखना है चलते हैं, next question की तरब, next question आपके सामने कौन सा नदी दच्छन भारत की गंगा नदी कहलाती है, आपको बताना है चार option आपके सामने है, कौन सी जान नदी है, दच्छन भारत की गंगा नदी कहलाती है तो friends, इस question का जो सही answer है, option C सही है, गोदावरी, दच्छन भारत की गंगा नदी कहलाती है, इतना आपको बता होना चाहिए, और ये कहां पर है, पढ़ती है, तो friends, ये महराश्ट के नासिक जली से प्रवेस करती है, और इसकी लंबाई की बात करें, तो 1465, 1465 किलोमीटर इसक जाकर के गिरती है, इतना आपको पता होना चाहिए, चलते हैं, next question की तरफ, next question आपके सामने, पृति बर्स भारत का ब्रत्तम पसू मेला, sorry, यहां पर मेला, मेल जो लिखा हो, मेला होगा, मेला लगता है, कब लगता है, आपको बताना है, पृति बर्स भारत का जो ब्रत्तम पसु मेला है वो कहां पर लगता है तो फ्रेंड्स चार आपके सामने है तो इस question का जो सही answer है option D सही है सौनपुर में पृति बर्स भारत का ब्रहत्तम पसु मेला लगता है और ये सौनपुर आपको पता होना चाहिए पढ़ता का है ये ब्यार का एक सहर है तो फ्रेंड्स इतना आपको पता होना चाहिए चलते हैं next question की तरफ तो फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छे लग रही हो तो like जरूर करें और वीडियो को जादा से जादा share करें तो आपके लिए आज का question है भारत का बोश्टन किसे कहा जाता है आपको इसका comment box में answer देना है और अगर अपने हमाई चैनल को भी तक subscribe नहीं किया तो subscribe जरूर कर ले और comment करके बताएं कि भारत का बोश्टन किसे कहा जाता है चार option है आपके सामने तो friends अगर वीडियो अच्छे लग रही हो तो like करें और जादे से जादे से शेर करें और चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe जरूर कर ले मिलते हैं अगली वीडियो में जब तक के लिए चैनल जय वारत